जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, हर व्यक्ति चाहता है कि वो जो कुछ भी सोचता है वो उसे मिल जाए, या वो जो कुछ भी चाहता है वो प्राप्त कर ले, या उसकी सोच सच हो जाए। अब इसमें बहुत बड़ी चीज़ है कि व्यक्ति कई दफ़े अनाप शनाप की चीज़ें सोचता है। कई दफ़े तो व्यक्ति किसी के नुकसान की बातें भी सोचता है। तो ऐसी चीज़ें नहीं पूरी होने चाहिए, इसलिए कुदरत ने ऐसी चीज़ों पर रोक लगा दी है। अन्यथा कई ऐसे लोग हैं कि जो व्यक्ति जो सोचते हैं, जिनकी भी इंद्रियाँ व्यक्ति के काबू में हैं, जो पंचेंद्रिय हैं, जिनकी सारी इंद्रियाँ उनके काबू में हैं, ऐसे व्यक्ति जो कुछ स्वप्न देखते हैं वो सत्य होते हैं। ऐसा व्यक्ति जो सोचता है वो सत्य होता है। ऐसा व्यक्ति जो कह देता है वो सत्य होता है। क्योंकि ऐसे व्यक्ति के दिलो दिमाग में किसी के भी प्रति कोई भाव नहीं होते। ये व्यक्ति शून्य भाव से अपना जीवन यापन कर रहा होता है। आपने देखा होगा, सुना होगा कि कई संत महात्मा ऐसे हो गए कि जिनके यहाँ पर कैसा भी व्यक्ति गया, कितना भी दुखी व्यक्ति गया, ऐसे व्यक्ति के कह देने मात्र से या छू देने मात्र से व्यक्ति का दुख उसी क्षण चला गया, यहाँ तक कि मृत्यु के योग भी टल गए। इतने बड़े-बड़े संत हो गए, लेकिन ये इसी के दम पर कि इनके बस में वो इंद्रियाँ थी। लेकिन कुछ ऐसे तंत्र मंत्र हैं, टोने टोटके हैं कि यदि कुछ चीज़ें आपको वास्तव में आवश्यक है, जिसके बिना आपका जीवन यापन नहीं हो सकता है, कोई ऐसी चीज़ है कि जो आपको चाहिए ही चाहिए, तो इसके लिए यदि व्यक्ति कोई उपाय करता है तो इन तंत्र मंत्र टोने टोटके के जरिए उस व्यक्ति का वह काम निकल सकता है। तो ऐसा ही एक उपाय आज मैं बताने वाला हूँ कि यदि आपको किसी ऐसी चीज़ है जिसके बिना आपको नहीं चल सकता है और यदि आप ये तंत्र करते हैं तो इससे आपका वो काम तुरंत हो जाएगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ वह उपाय कि जिसको करने से आपकी जो कोई भी इच्छा ऐसी है कि जिसके बिना आपको नहीं चल सकता है, तो आप ये उपाय करें। इस उपाय के करने से आपकी वो इच्छा अवश्य ही पूरी होगी।
तो आपको करना क्या है, ये उपाय आप किसी भी रात्रि के समय करना है, किसी भी रात्रि को कर सकते हैं, कोई ऐसा बाध्य नहीं है। आपको आंकड़े के फूल लेकर के आने हैं। आंकड़े के जो फूल आते हैं वो आपको लेकर के आने हैं, सफ़ेद आँख के आपको फूल लेकर के आने हैं। अब क्या करना है कि रात्रि के समय एक कागज़ में आपकी जो इच्छा है वो इच्छा आप लिख दें और उसमें आप इस फूल को बांध करके रख दें। चुपचाप किसी को भी मालूम न पड़े, घर में किसी को भी नहीं, इसका मतलब किसी को भी नहीं, आपके अलावा किसी को मालूम ना हो, इस तरह से इसको रात को छुपा करके रख दें कि ये अगले दिन तक किसी के हाथ न लगे। आंकड़े के थोड़े से फूल ले आए, एक सफ़ेद प्लेन पेपर में अपनी इच्छा लिख दें और उसमें ये आंकड़े के फूल को रख दें। इसकी एक, एक पड़िका बना करके इसको आप छुपा करके रख दें। अगले दिन सवेरे स्नान करने के बाद में आप क्या करें कि ये आंकड़े के जो फूल हैं इसको किसी भी शिव मंदिर में ले जा कर के शिवलिंग पर चढ़ा दें और ये जो कागज़ है इसको उसी मंदिर में जला करके आप कहीं पर भी इसकी राख को डाल दें। मंदिर में, मंदिर के बाहर नहीं, मंदिर में ही आपको इसकी राख को डालना है। ठीक है, इस उपाय को आप करेंगे तो आपकी जो कोई भी इच्छा होगी वो आपकी इच्छा अति शीघ्र पूरी होगी। लेकिन इस बात का ज्ञान किसी को भी नहीं होना चाहिए। जब तक आपका कार्य नहीं हो जाता तब तक आप इसकी बात किसी से भी नहीं करेंगे। ये आपने किसी से भी इसकी बात करते हैं तो ये टोटका आपका जो है वो नष्ट हो जाता है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।